व्लॉवान वेल्कम फैंड्स यह देख सकते हैं यह बोर्ड एक्जाम में अभी दो दीन पहले कोच्छन आया था और यह कोच्छन कितना आसान है को सबस्ता इसको मैं माईक्रोक्जाफ्ट एक्सेस परी सौल पर करके दिखा देता हूं आपको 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 इसी कोड को माई-स्क्राइल में लिख सकते हैं ठीक है देखें यहाँ पर दिया हुआ है मिस्वेदा और टेबल बनाया और टेबल बनाने का कमंड क्या होता है यह तो आप जानते हैं लेगा फिलहाल तो इसमें टेबल बनी हुई है माई-स्क्राइबस containing columns, कौन-कौन से columns है, इसमें game id है, p age है और यहाँ पर g name है तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यह जो है तीन fields में है after creating the table, she realized, table बनाने कब उन्हें realize हुआ that the attribute category has to be added, यहनि कि category नाम का एक और fields में add करना है help her to write command to add category column, thereafter write the command to insert the following उसके बाद इन सब को insert कराना है, इन ही चीजों में तो पहले तो हमें बनाना होगा, आए देखते हैं इसको, तो यह यहाँ पर आए अब मैं इसको close करते हैं, अब हमें table को close करना है और यहाँ से create पे जाके और then square design पे जाके और यहाँ से SQL पे चले चलना है अब यहाँ पर table बनानी है, तो table बनाने का जो command होता है, वो create होता है तो यहाँ सीधा-सीधा लिख दीजिए create table, ठीक है, चुकि टेबल बना रहे हैं उसके table का नाम दे देंगे तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ फिलाल game underscore id, ठीक है, underscore लगाके लिखिएगा नहीं तो error आ जाएगा, ठीक है और यहाँ पर int रख देता हूँ, data type मेंचन नहीं है कि कौन सा data type आपको देना है, लेकिन इसमें यह देख सकते हैं यहाँ पर question के अंदर जब आप जाते हैं, तो आपको यह दिखाई पड़ेगा कि game id में g भी लिखा हुआ, यानि text और number का mix-up है तो इसलिए हम यहाँ पर integer ना देखर के, यहाँ पर हम दे सकते हैं, टेक्ष दिया वेर केर, तो यहाँ पर वेर केर कर देता हूँ, तो यह हो गया वेर केर, और इसका size 2, 3, 4, 5, कुछ भी रख सकते हैं आप, तो 3 characters इसमें आएंगे, तो यह हमने रख लिया वेर केर, और उ यह कर दिया, फिर कॉमा लगा दीजिया, कॉमा लगाने के बाद, फिर next field है आपका, पी age, ठीक है, तो यहाँ पर जैसे दिया गया है, पी underscore age, तो जो age है, वो तो float data type हो सकता है, तो FLOAT float हमने कर दिया है, फिर कॉमा लगा दिया, तो यहाँ पर game name आएगा, तो g underscore name, तो यह ह और यहाँ पर क्लिक करेंगे, तो देखें, यह table support create होता हुआ नजर आ रहा है, अब इसमे record insert कराने है, दूसरा यह दो number का question है, तो इसमे record insert कराने है, दो नहीं बल्कि तीन या चार number का question है, तो यहाँ पर देखिए, अब record में पहले दिया गया है, यहाँ देखें, यहाँ G42, यहाँ गेम ID में G42 insert कराना है, तो बहुत असान है insert into command चला यह और यह कम हो जाएगा बहुत असानी के साथ, तो कैसे करेंगे, आइए दिखते हैं, यहाँ नई query बना लेते हैं, create पर जाके, query design पर जाके, और इसमें click कर देते हैं, और यह query 1 को पहले save कर देते हैं, GQ के नाम से game query, ठीक है, यह हमने कर दिया, और अब query 2 जब बनाएंगे, तो query 2 में किस तरीके से करना है, आपको देखेंगे हम से, सबसे पहले तो हम यहाँ पर insert करेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे insert into, किसमें insert करना है, तो sport वाली table में insert करना है, तो यह हो गया sport, ठीक है, और sport क करने के बाद, आपको क्या करना है, bracket को open करना, और तमाम उन fields के name लिखने हैं, जो की इसमें दिये गए हैं, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यह पहला है game ID, फिर है ph, फिर g name है, तो इन सारे fields के name लिखने है, तो पहले game ID कर देते हैं, तो जैसे लिखा है, वैसे ही लिखन कॉमा लगाएंगे और फिर कॉमा लगाने का अगला क्या है, तो अगला हमारा अब तो कुछ नहीं है, पस इतना ही है, तो इतना रख करके अब इसको तो close कर देंगे, और close करके enter करके नीचे आएंगे और यहाँ पर डालेंगे values, तो यह हो गया values, और values में क्या डालना है, देखिए, यहाँ पर दिया गया है, question में G42, तो यह आप पर as a text work करेगा, तो आपको इसे singulated कॉमा के अंदर लिखना होगा, यह चीज ध्यान दिजिएगा, तो यहाँ पर आप कर दिजिए G42, यही है न, तो यह कर दिया और इसे singulated कॉमा के अंतरगत लिखिएगा, आप च 18 है, ठीक है, एबब 18, तो जो लिखा गया है, बिल्कुल वैसे ही आपको देना है, तो यहाँ पर दिखिए, यह game idea हो गया, और 18 से एबब कुछ भी रख लिजिए, आप जैसे 19 रख लिए, तो 19 यहाँ पर दे दिया, फिर comma लगा दिजिए, और फिर game name कह रहा है, तो game name में में है आपका chess, ठीक है, तो यहाँ पर इसको चलाते हैं, पहले तो इसको क्लोस करते हैं, यहाँ से query design पर जाके इसको चला देते हैं, तो दिखिए, यह कह रहा है, you are about to append one row, तो एक row को आप append करने जा रहा है, जब इसमें देखिए, तो रिखिए, तो रिखिए, तो रिखि और inserted हो चीके है, देखिए, जे insert हो गया, अब क्या करना है, अब हमको इसमें थोड़ा सा changes करना है, अब query 2 को भी मैं save कर लेता हूँ, query 2 के ही नाम से save कर लेता हूँ, और table को query को दोनों को close करके फिर यहाँ आते हैं, और यहाँ से अब alter करना है हमें, क्योंकि हम क्या करना च support है, sport, और फिर आपको क्या करना है, enter करना है, और enter करके यहाँ पर add column, यह चलाना है, c-o-l-u-m-n, तो किस नाम से add करना है, तो देखिए, यहाँ पर cat, यहाँ पर देख सकते हैं, यह category नाम से add करना है, ठीक है, category नाम से add करना है, और उसमें senior रखना है, तो यह चीज़ इसलिए हम इसका data type रख देते हैं, where care, where care रख दिया, और where care रख के और इसकी size कर देते हैं, 25, और बंद करके, और bracket को close करके, और terminate करते हैं, और terminate करके, अब जो है, जब इसको चलाएंगे, तो आप देखेंगे कि इसमें एक और field, एक और field add हो जाएगा category, अब category के अंदर senior देना है, तो बस हमें यही लिख देना है, devoted comma के अंदर, yes, devoted comma, use कर लेजे, एक चेक करते हैं, यहाँ पर, तो यहाँ पर देदेंगे, game id is equal to 42, ठीक है, और अब यहाँ पर 42 ही दिया गया है, देख सकते हैं, यहाँ पर, ठीक है, g42, g42 दिया गया है, तो हमें भी यहाँ पर g42 करना होगा, यह चीज ध्यान दिजेगा, तो यहाँ पर कर देते हैं, g42, और यह भी ध्यान रखना है, साथ में, कि यह g42, singulated comma के अंदर आपको लिखना है, और अब इसे select करिए, और यहाँ से run करवा दिए, तो यहाँ पर दिखें, you are about to update one row, तो एक row आपकी update हो जाएग आपकी तो बादे, कि अपकी हमें?